हेलो friends, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सभी दोस्त बढ़िया होंगे। और दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर जिसका नाम है GSP tech। और मैं गोविंद आज आपके लिए लेकर आया हूं samsung का Sound bar जिसका कि मॉडल नंबर है T450 XL। तो आप देख सकते हैं इसका बॉक्स लुक कुछ इस तरीके का है। आज की इस वीडियो में हम इसकी Unboxing करने वाले हैं और जानेंगे इसके फीचर्स के बारे में। और यदि आपने ये प्रोडक्ट अभी तक परचेज़ नहीं किया है तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पता लग जाए कि ये प्रोडक्ट आपके लिए है या नहीं है। तो आइए देखते हैं इसके बारे में, जानते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 200 वाट इसकी आरएमएस साउंड आउटपुट दी गई है, 2.1 चैनल है, पावरफुल बेस दिया हुआ है, 1 कंट्रोल रिमोट दिया हुआ है, स्मार्ट साउंड मोड दिए हुए हैं अलग अलग। उसके अलावा गेम मोड, सिनेमैटिक मोड दिया हुआ है। और आप देख सकते हैं ये इसकी बॉक्स पैकिंग में यहाँ पे भी वही चीज़ें मेंशन की गई हैं। इसमें जो ऑप्शन दिया गया है डॉल्बी ऑडियो का मिल जाता है आपको, साथ ही साथ optical इन दिया गया है, आप इसमें यूएसबी भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो वो भी हम इसमें देख लेंगे दोस्तों कि किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें वर्क करती हैं। और दोस्तों मैं काफ़ी समय से देख रहा हूँ कि लोग व्यूअर्स काफ़ी सारे वीडियोस को देखते हैं बट उनको जो है लाइक करे बगैर चले जाते हैं या अनलाइक करे बगैर चले जाते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, भूलिएगा नहीं। वीडियो बंद करने से पहले ज़रूर लाइक या डिसलाइक ज़रूर कर दिया कीजिए ताकि मुझे पता चल सके कि मेरी वीडियो किस तरीके से परफॉर्म कर रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें क्या-क्या मिल जाता है, जैसे कि रिमोट आपको जो है और उसके अलावा optical केबल और बैटरी, ये सब चीज़ें इसके अंदर इनबिल्ट मिल जाती हैं। और आइए बॉक्स को अनरैप कर लेते हैं और खोल के देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हमारे को इसके अंदर मिलने वाली हैं। तो आइए मैंने बॉक्स को नीचे से खोल लिया है और देखते हैं इसमें ये थर्माकोल हटा लिया है और I think ये बार है इसमें, हाँ ये बार इसमें हमें मिल जाती है। और ये देख सकते हैं आप बार का लुक इसमें कुछ इस तरीके से, और अंदर एसरीज, हाँ साइड में साइड में एसरीज हैं। एक बार पलट के इसको निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए, पूरी तरीके से हमने ओपन कर लिया है। और ये है इसका रिमोट जिसे कि आप टीवी और इसके लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ट्रेंडी है, बहुत ही स्लीक डिज़ाइन है और लुक आप देख सकते हैं। और बहुत ही कम इसमें जो है कीज़ दी गई हैं और इजीली हाथ में जो है बहुत अच्छा लुक देता है, बहुत छोटी ग्रिपिंग में है। और यहाँ पे आपको जो है पावर कॉर्ड और जो है साथ ही साथ दो जो है डबल ए साइज़ बैटरीज मिल जाती हैं इसमें। इसमें दो पावर कॉर्ड दी गई हैं, एक आपके Sound bar के लिए और दूसरा आपके सबवूफर के लिए। और उसके अलावा optical केबल भी आपको इनबिल्ट मिलती है सीरीज़ में। ये एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि optical केबल बाहर से लेना बहुत महंगा पड़ता है और क्वालिटी कैसी मिलेगी ये पता भी नहीं है। और इसके अलावा ये क्लम्प स्टैंड दिए गए हैं आपके बार, Sound bar को जो है वॉल माउंट करने के लिए।
तो ये सारी इसकी जो है इनबॉक्स एसेसरीज़ हैं जो आपको बॉक्स में ही मिल जाती हैं। और अब जो है हम थोड़ा सा इसको और अनरैप कर लेते हैं और खोल के देख लेते हैं। और ये है क्लम्प दोस्तों, आप देख सकते हैं क्लम्प जो आप वॉल माउंट करेंगे उस चीज़ के लिए ये क्लम्प आपको इसमें मिल जाते हैं। और ये है इसका सबवूफर, ये देख सकते हैं आप, इसे भी हम अनरैप कर लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, बहुत ही ठीक है, नेटिंग इसकी जो है आपको फैब्रिक में ही मिलती है और काफ़ी अच्छी लग रही है देखने में। नीचे samsung की ब्रांडिंग दी गई है। और इसके अलावा बैक साइड में यदि हम कहें तो यहाँ पे जो है आपको बेस बूस्टर दिया गया है, साथ ही साथ जो है आपको यहाँ पे samsung वगैरह लिखा गया है, मॉडल नंबर वगैरह। और यहाँ पे जो है पावर का सॉकेट दिया गया है और यहाँ पे आईडी सेट का दिया गया है। इसके अलावा लिंक और स्टैंड बाई के लिए आपको जो है एलईडीज़ दी गई हैं ताकि आपको पता लग सके कि आपका जो सबवूफर है वो Sound bar के साथ लिंक्ड है या फिर जो है इस समय अनपेयर्ड है, उस चीज़ के लिए। और ये है आपकी Sound bar, आप ये देख सकते हैं। इसमें भी जो है ऊपर फैब्रिक लुक दिया गया है और काफ़ी बढ़िया फिनिश देखने को मिलती है। यहाँ पे डॉल्बी ऑडियो डीटीएस मेंशन किया गया है। और ये आप देख सकते हैं बार काफ़ी स्लिक डिज़ाइन में है और ऊपर ही जो है इसमें जो है कीज़ दी गई हैं। ये बॉटम में आपको जो है क्लम्प लगाने का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे, तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे आप क्लम्प लगा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस मेंशन किए गए हैं। और यहाँ पे जो है आप पावर कॉर्ड लगाएंगे, पावर कॉर्ड का ऑप्शन दिया गया है नीचे। और यहाँ पे जो है आपको optical का ऑप्शन और यूएसबी ऑप्शन, दो ऑप्शन मिल रहे हैं ओनली। ये एक बहुत डिसअपॉइंटमेंट वाली बात है कि इसमें जो है सिर्फ आपको optical और जो है यूएसबी का ही ऑप्शन मिल रहा है, इसमें एआरसी का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है दोस्तों, और ना ही इसमें ऑक्स का ऑप्शन दिया गया है। हालांकि चलिए ऑक्स का ऑप्शन कोई बड़ी बात नहीं है, आमतौर पे लोग ऑक्स ही यूज़ करते हैं, लेकिन जो है इसमें एआरसी का ऑप्शन होना चाहिए था। तो यदि आपके टीवी में optical आउट है तो ही आप इसको परचेज़ कीजिएगा, अदरवाइज़ ये कहीं ना कहीं आपके लिए बेकार साबित होने वाला है, इस बात का ध्यान दीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे ऊपर कीज़ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, और इसे मैंने वॉल माउंट कर दिया है। तो आप देख सकते हैं वॉल माउंट में कुछ इस तरीके का फिनिश, फिट एंड फिनिश आपको देखने को मिलेगी और लुक काफ़ी बढ़िया लग रहा है। जाली के अंदर से ही जो है आपको एक डिस्प्ले मिल जाती है जो आपको विजिबल इजीली हो जाती है। और क्योंकि सब वूफर इसका जो है वायरलेस है तो आप इसे दूर भी रख सकते हैं, साइड भी रख सकते हैं। इसके लिए ये जो है आपको इसके साथ साथ जो है रियर सराउंड स्पीकर रेडी मिलता है ये स्पीकर सेट आपको, जैसा कि आपको t450 में मिलता है। सेम एज it इसमें भी रियर साउंड ऑप्शन है आपका, जो कि आप रियर स्पीकर इसमें कनेक्ट कर सकते हैं।
तो ये आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लुक लग रही है दोस्तों। और दोस्तों साथ ही साथ यदि ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और अधिक से अधिक इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन ना दबाना भूलिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि कोई यदि इस Sound bar को लेने की सोच रहा हो तो ज़रूर से एक बार वो देखने के बाद मन बनाए। कहीं ऐसा ना हो कि उसके पास ऑक्स का ऑप्शन हो या खाली एआरसी का ऑप्शन हो, तो क्योंकि इसमें optical का ऑप्शन दिया गया है तो उसे दिक्कत ना हो। और बाकी एक बार हम इसकी sound test कर लेते हैं, साउंड परफॉर्मेंस चेक कर लेते हैं कि किस तरीके से हमें इसकी साउंड परफॉर्मेंस मिलने वाली है। तो आप इस वीडियो को देखिए, इंजॉय कीजिए साउंड को, और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।